अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम इलेक्ट्रॉनिक ई बुक्स में जिस पर रिसर्च स्टडीज़ देखने जा रहे हैं वो है ई बुक्स के अपने फ़ीचर्स क्या हैं और क्या वो फ़ीचर्स जो हैं वो बच्चों को सपोर्ट करते हैं उनकी डेवलपमेंट में, लर्निंग में आ, या उनको डिस्ट्रैक्ट करते हैं। सो, हम इसके ऊपर देखते हैं और ये देखते हैं कि इन फ़ीचर्स में अब तक क्या क्या तरक्की हो चुकी है, क्या क्या चीज़ें ऐड हो चुकी हैं और क्या स्टडीज़ मौजूद हैं। पहली जो हमें चीज़ रिसर्च स्टडीज़ से मिलती है वो ये मिलती है कि मोस्टली जो ई बुक्स अवेलेबल हैं मार्केट में आ, उनकी क्वालिटी बहुत ही बुरी है और वो लो क्वालिटी के तौर पे कंसीडर हुई हैं रिसर्चर्स के अंदर। और रिसर्चर्स ने अच्छे खासे रिसर्च स्टडीज़ में हमें ये चीज़ें मिलती हैं कि जो ई बुक के फ़ीचर्स हैं आ, उनका मकसद तो ये है या बज़ाहिर नज़र आता है कि वो बच्चों को सपोर्ट करेंगे उनकी लैंग्वेज लर्निंग के अंदर या कॉम्प्रिहेंशन के अंदर, जबकि इसके रिज़ल्ट बहुत सी रिसर्च स्टडीज़ में उल्टे आए हैं कि बच्चों की लैंग्वेज लर्निंग भी इफ़ेक्ट हुई है और उनकी कॉम्प्रिहेंशन भी कोई ख़ास इम्प्रेसिव चेंज उसमें नहीं आता, बल्कि कई दफ़ा डेट्रीमेंटल रिज़ल्ट मौजूद होते हैं। लो क्वालिटी की जो हमें ई बुक्स मिलती हैं, आ, बहुत पॉपुलर ई बुक्स हैं, स्टडीज़ हमें ये बताती हैं ग्रीस में, हंगरी में, नीदरलैंड में और टर्की में, और वहाँ पे जो पॉपुलर ई बुक्स हैं उनकी क्वालिटी बहुत ही कॉम्प्रोमाइजिंग है और क्वेश्चनेबल है। सो, एक स्टडी हमें ये भी बताती है, ये दो हज़ार सत्रह की स्टडी है कि पिछले दस सालों के अंदर ई बुक के फ़ीचर्स में कोई ख़ास कोई बड़ी चेंजेस भी नहीं आई टेक्नोलॉजी के हिसाब से अगर देखा जा सके। एक्सटर्नल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं Digital Books की जिनको हमें देखना पड़ता है और जिससे हम उसकी क्वालिटी को चेक करते हैं। डेफिनेटली उन क्वालिटीज़ के अंदर अगर ई बुक का वेट भी आ जाता है कि वो कितना कम है, कितना ज़्यादा है, कितनी ब्राइट है, कितनी डल है, उसकी जो इलस्ट्रेशन की क्वालिटीज़ हैं वो कैसी हैं, आ, क्या वो उस ई बुक के अंदर ये क्वालिटीज़ हैं कि वो बच्चों की सेंसेस को भी इंगेज करे, आ, उसके अंदर ऑगमेंटेड रियलिटी यानी जो उसके विजुअल्स हैं, ग्राफिक्स हैं वो किस तरीके से प्रेजेंट किए गए हैं और उसके अंदर कैमरा किस तरीके से ट्रिगर हो जाता है या नहीं होता, या डिफरेंट हॉटस्पॉट जो हैं उनको कैसे नेविगेट किया गया है, आ, ये उसकी क्वालिटी फ़ीचर्स के बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इंटरनल प्रॉपर्टीज़ जो हैं डिजिटल लिटरेसी के अंदर, उसके अंदर हमारे पास दो चीज़ें आती हैं। हम देखते हैं कि मल्टीमीडिया फ़ीचर्स क्या हैं। आ, मिसाल के तौर पे हम ये देखते हैं कि उसके अंदर वॉइस क्वालिटी कैसी है, म्यूज़िक कितना लाउड है, कम है, कैसा है, ज़्यादा है, इमेजिंग, ग्राफिक्स, ड्राइंग, टेक्स्ट, इसको कैसे प्रेजेंट किया गया है। आ, या हम ये भी देखते हैं सेकंड लेवल पे कि उसकी इंटरेक्टिविटी फ़ीचर्स जो हैं वो कैसे हैं, वो भी इसकी क्वालिटी को डिटर्मिन करते हैं कि जब आप उसको टच करते हैं तो क्या कैरेक्टर चलना शुरू हो जाते हैं, स्टोरी लाइन अल्टरेशन शुरू हो जाती है, या गेम्स आ जाती हैं, या आपकी इंटीग्रेटेड स्टोरी जो है वो किस तरीके से इंटीग्रेट है इन फीचर के साथ। सो uh, जो एम्बेडेड आपका मल्टीमीडिया फीचर्स हैं, इंटरेक्टिव फीचर्स जो हैं, वो कई दफ़ा तो बच्चों को इंगेज करते हैं, कई दफ़ा बच्चों को डिस्ट्रैक्ट भी कर देते हैं। अब ये हमारे पास स्टडीज़ हैं, आ, कुछ स्टडीज़ ये बताती हैं कि इंटरेक्टिव फीचर्स जो हैं ये बच्चों की लिटरेसी के लिए अच्छे हैं, अहम हैं। आ, कुछ स्टडीज़ बताती हैं कि ये अहम नहीं है और ये जो इंटरेक्टिव फीचर्स हैं कई दफ़ा इनका इनका कोई इफ़ेक्ट नहीं है और इनका कोई सिग्निफिकेंट हमें रिज़ल्ट नज़र नहीं आता। बहुत सी जो इम्पॉर्टेंट स्टडीज़ हैं आजकल वो हमें ये बता रही हैं कि बहुत से इंटरेक्टिव फीचर्स ऐसे हैं जो बुनियादी तौर पर टेक्स्ट के साथ जो है वो कॉन्ग्रुएंट नहीं है और हॉट स्पॉट इस तरीके से डिज़ाइन किए गए हैं मोस्टली लो क्वालिटी ई बुक्स के, जो बच्चों को उनकी अटेंशन को वहाँ से हटाते हैं, उनको डिस्ट्रैक्ट करते हैं, उनकी कॉग्निटिव कन्फ्यूजन को मज़ीद बढ़ा देते हैं और इसका असर पॉजिटिव होने की जगह बच्चों की वोकैबुलरी स्कोर्स पे भी नेगेटिव है, उनको रिकॉल करने पे भी नेगेटिव है और वो टेक्स्ट को समझ भी नहीं पाते इन ढेर सारे अजीबोगरीब फीचर्स की वजह से, और क्योंकि ये बार बार जो है वो उनकी अंडरस्टैंडिंग के साथ इंटरफेयर कर रहे होते हैं और उनकी अटेंशन हो सकता है गेमिंग की तरफ ज़्यादा जारी हो कि वो टेक्स्ट को समझें या जो आप चीज़ उन्हें पढ़ा रहे हो वो उन्हें बेहतर तरीके से समझ सकें। तो क्वालिटी एक डिजिटल ई बुक की बहुत अहम फैक्टर है जो डिटर्मिन करती है कि बच्चों की इससे कितनी अच्छी लैंग्वेज स्किल डेवलप होगी आ, या बच्चों की इसके थ्रू कितनी बेहतर तरीके से अटेंशन स्पैन बेहतर किया जा सकता है।